शुक्रवार से शुरू होए पुलीस, महानिदेशक और महानिरिक्षिकों के तीन दिवसिये सम्मिलन का जंतिम दिन सम्मिलन में साइबर क्राइम, ड्रक्स के खिलाव जंग, आत अगवाद से ने पटने की चुनोतियों समेथ कई मुद्दो पर चरचा प्रधान मंत्री आज भी सम्मिलन में होंगे शामिल प्रधान मंत्री सोमवार को, केंद श्रासर प्रदेश, और निकोबार, द्वीप समू के 21 सबसे बड़े अनाम द्वीपों के नामकरण कारिक्रों में होंगे शामिल प्रगानमंत्री नेताजी सुभाश रंदर बोस को समर्पित राश्ट्वेस मारक के मौटल का भी करेंगे नावर्ण मौसर विभाग निका 23 जनवरी से पश्चमी विक्ष्योप के चलते मौसर में आएगा बदलाव 24 जनवरी को जमौ कश्मीर हे माशल प्रदेश और उत्तुराखंड में भारी बारिश की संभावना दिली के आसपास 24 के राच से 25 के बीच हलकी हो जाती है बारिश अगले पांच दिन तक तापमान में गिरावट रहेगी जारी ब्रादील की राश्पती लूला डुसिद्वा ने सेना प्रमुक अरुडा को किया बर्खा सेना प्रमुक अरुडा पर प्रदेशन कारियों के खिलाफ कारवाई करने में विफ़र रहने कारों ओडिशन में चल रहे होकी विश्वर कप के क्रॉसोवर मुकाबले में आज भारत की न्यूजिलेंड से भिरंत पूल डी में दूसरे स्थान परकाबेज भारत के लिए मुकाबलों में करे हो या मरों की स्थिती क्वाटर फानल में पहुँचने के लिए भारत को जीतना नमस्कार आप देख रहे हैं NTT News मैं हूँ आसल गुलाटी गुंबर आये अब जान लेतिन सभी खबरों को विस्तार के साथ ने दिल्ली में चल रहे हैं पूलीस महा निदेशकों और महा निरिक्षकों की अखिल भारतिय सम्मेलन का आज समापन होगा प्रदान मंत्रुई न सम्मेलन शुकरवार से शुरू हुआ था सम्मेलन में सभी राज्यों और केंदर श्रासित प्रदेशों के पूलीस बलों के डीजीपी और आईजीपी के अलावा खेंदरी पूलीस बलों और अन्य खोफियां और सुरक्ष एजंसियों के वरिश रधिकारी भी हिस्सा ले र रही है हर विशे पर राज्यों और केंदर श्रासित प्रदेशों द्वारा अपनाएगाए सर्वश्वेश्ट रुतरीकों को सम्मेलन में दर्शाय गया है प्रदानमंत्री नुए दमोदी सोमवार को वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माधियम से केंदर श्रासित प्रदेश अंडिमान और नेकोबार द्वीप समू के 21 सबसे बड़े अनाम द्वीपों के नामकरन कारिकरम में शामिल होंगे आजादी के अमृतकाल में परमवीर च्वाकर से सम्मानत वीर सेनिको को श्रद्धान जी स्वरूप इन द्वीपों का नामकरन परमवीर च्वाकर विजेताओं के नाम पर किया गया है कारिकरम के दौरान परतान मत्री नेता जी सुभाश अंद्र बोस द्वी बनने पर नेता जी को समर्पित राश्ट्रिस मारक के मॉडल का भी अनावरन किया जाएगा और अब बात करते हैं मौसम को लेकर उत्तर भारत में अगले हफ़ते मौसम का मिजाज एक बार फिर बदलने वाला है मौसम विभाग ने 24 और 25 जन्वरी को उत्तर भारत के कई राशों में बारिश की बविश्य माने की है मौसम विभाग ने कहा कि आगामी पश्यमी विक्षोब के कारण मौसम की स्थिती में बदलाव देखने को मिल सकता है पारिक शेत्रों में 23 जनवरी से ठंड बढ़ने लगेगी और उसका प्रभाव मैदानिक शेत्रों पर 24 जनवरी से देखने को मिलेगा जो की 25 जनवरी को भी जारी रहीगा मौसम विभाग ने जौरान जमु कश्मीर और माशल परदेश और उत्तराखन में भी भारी बारिश का नुमान जटाया जिससे नियुंतम दापमान में गिरावट की संभावना है सरकार ने प्रधान मंत्री नरेंते बोधी पर BBC की प्रापोगेंडा डॉक्यूमेंटरी को शेर करने वाले कई YouTube वीडियो को ब्लॉक कर दिया सुत्र के मुताबिक इस डॉक्यूमेंटरी में विवादास पर एपिसोद को शेर करने वाले तमाम वीडियो जो है YouTube पर उन्हें ब्लॉक कर दिया गया साथी YouTube वीडियो के लिंक वाले 25 यदिक ट्वीट्स को भी ब्लॉक करने का निर्देश दिया गया है पतारमंत्री नुएंदमोदी पर BBC की प्रॉपगेंडा डॉक्यूमेंटरी का विरोध बढ़ता ही जा रहा है विदेश मंत्रवाले पहले ही डॉक्यूमेंटरी को भारत के खिलाफ एक हास किसम के दुश प्रक्चार का नेरेटिव चलाने की कोशिश पता चुका है वहीं अब देश के तमाम पतिष्ठित लोगों ने भी इस विवादास्पद डॉक्यूमेंटरी के खिलाफ मोर्चा खोल दिया देश के कोल 302 पतिष्ठित नागरिकों ने BBC के खिलाफ एक पत्र लिखा इन लोगों में 13 सेवा निर्विट नियाधीश 33 राज़दूद समेट 133 सेवा निर्विट नौकरशा और सशस्वल के 156 सेवा निर्विट अधिकारी शामिल है पत्र में कहा गया है कि BBC ने अपने इस डॉक्यूमेंटरी में इस पश्रूप से तथ्यात्मख गलतियां की है पत्र में कहा गया कि खुद को स्थापित करने के लिए BBC संसनिक खेज़वाद पर फल पूल रहा है पत्र में ये भी आगे कहा गया कि ये सब BBC की दुर्भावनाओं को उजागर करता है और उसके पीछे की मंच्छा पर सवाल भी उठाता है पत्र मंत्री नोजगार मेला के तहट शुकरवार को पत्र मंत्री ने देशपर में 71,000 से ज्यादा निउक्ती पत्रिस्वाँ पे थे इसी मौके पर पत्र मंत्री ने कुछ दवनिउक्त युवाओं से समभाद किया एन युवाओं में पश्चुम मंगाल की सुप्रभा विश्वास और श्रीनगर कश्मीर से फैसल शौकाच शाभी शामिल थे आपकी बहुत छोटी आई में आपको जॉब मिल गई है तो पढ़ाई तो पुरी नहीं हुई होगी अब पढ़ाई के क्या सपने हैं क्या सोच रही हूँ आप हां सर मैं बहार कर रही हूँ इगनु से ग्राजवेशन कर रही हूँ अभी अभी मैं आई गट वो की इंटीग्रेट गवर्मेंट ओनलाइन फ्रेनिंग है मांत में आपको आपको अपको आई गट कर्मयोगी प्लेटफर्म जो बना है उसका लाप क्या हो रहा है आपको सर यह आई गट जो ओनलाइन प्लाटफर्म है यह खार पर स्कील डेफलोप्मेंट के लिए बनाए गए हैं गवर्मेंट एम्प्लोईज के लिए यहां हम अपने जरुरत के हिसाब से कोर्सेस कर सकते हैं के जएसे कि मेरे फापलिक सेक्टर ब्हेंक में जॉब करती हूं यहां पर कस्टोमर डीलिंग का बात है यहां पर हमें रौऑज कस्टे मुनिकेशन का कोर्स इस्प मुझे बहुत फादा हुआ इसे मेरे कम्मुनिकेशन स्कील्स अलोंग विद राइटिंग स्कील्स आप इंप्रूट अलोट और यहां पर एक और चीज है जैसे की डिस्कॉशन हब यहां कोई भी स्टुमेंट्स प्रीली ओपनली कोशिंस पूच सकते हैं और हमारे डाउट्स दी क्लियर होते हैं आप भी तो आईगाड करमियोगी का जरूर लाब लेते होंगे उस प्लेटफॉर्म पर आपको कितनी मदद मिली व्यक्ति के दूप से आपको क्या बेनिफेट होता है जी सर, नए जौइनीज के लिए जो करमियोगी प्राड़म मोड्यूल बनाया गया है मैंने उसके सभी आठ कोर्स किये है आनलाइन होने की वज़े से इन कोर्स को करना बहुत अप्तान रहा प्राड़म मोड्यूल का मैंने सेल्फ लीडर्शिप कोर्स किया है जिससे मुझे मदद मिली है खुद को बहतर जानने में और मैंने कोर्ड अप कंड़क्ट, वर्ड अप गिनर्स एंड एक्सल पे कोर्स किया है जिससे मुझे रोज मर्रा के कामों में मदद मिली है आफिस के कामों में से मुझे लगता है इस दोर में खुद को अपस्किल पे रहना बहुत ही ज़रूरी है आगे चल कर मैं कर्मियोगी प्लाटफॉर्म से और भी कोर्स करना चाहूँगा जिसके बदावलत में आसानी से जिन्दगी में आगे बढ़ सको और अब खबर तृपुरा से जुहां विधानसभा चुनाफ को लेकर सभी राश्मृतिक दलों ने चुनावी प्रचार में अपनी ताकत जोग दी तृपुरा के मुख्यमंतुरी मानिक साहा ने डोर टू डोर कैमपेंग किया बता दे की तृपुरा में 16 फरवरी को सभी 60 विधानसभा सीटों पर मद्दान होगा और 2 मार्च को मतों की गिंती की जाएगी और अब बात दिल्ली की आबो हवा को लेकर राश्थानी दिल्ली में वाई गुडवत्ता की स्थिती खराप श्रणी में बरकरार है सफर के अनुसार PM 2.5 का स्थर 211 दर्च किया गया वहीं PM 10 का स्थर 215 दर्च किया गया इससे पहले शरिवार को भी पदुशं का स्थर खरापशणी में दर्च किया था देश भर में 24वे गंतंत्र … दिवस को लेकर उत्सा का महौल है और रासल प्रदेश में असम राइफल्स की खौंसा बटालियन ने एक मेगा रिले मैराथॉन का आयोजन किया तिरप और लॉंग डिंग जिला प्रश्वासन के साथ ये रपीफ ने भी मैराथॉन के आयोजन को लेकर अपनी एहम भूमी का निभाई मैराथॉन में युवाओं और स्कूली चात्रों के साथ 35 याधे गाओं के स्थानी निवासियों ने भी पूरे जोश के साथ भाग लिया मैराथॉन में दिलाप्रश्वासन के अधिकारी भी शामिल रहे स्थानी लोगों ने इस दोड़ को आयुजित करने के लिए असम राइफल्स के प्रियासों की सरहाना की वक्ति ब्रेकाउट परीक्षा यानि रिजल्ट, अड्मिशन, करियर और सिक्सेस का प्रेशा इस स्ट्रेस को मैनेज करने क्यों न ले प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी जी से मोटिवेशन अगर आपको फोकस करना है तो पहले डीप फोकस होना सिख लीजी सिरब परीक्षा के आंक ही जिंदगी नहीं हर साल की तरह इस साल भी प्रधान मंतरी जी करेंगे विद्वियार्थियों से सीधा संबाद और बढ़ाएंगे एक्जाम बॉरियर्स का होसला परीक्षा पिचर्चा दोहजार तीस देखिए डीडी नियूज और सभी सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म्स पर 27 जन्वरी सुभा ग्यारा बजे से आर्बियाय कहता है जानकार बनिये सतर करहिए ब्रेक के बाद सबीका स्वागत रुकरते अंतराश्ट्रे खबरों का खबर ब्राजील से जहांके राश्पती लूइस एनासिया लूला डसिल्वान ही सेना प्रमुक जूलियो सीजर डी को पत से बर्खास कर दिया राश्पती लूला डसिल्वान ही उनकी जुगा जूनरिल टॉमस मिग्वल रिबेरो पाईवा को सेना प्रमुक का दाइत वस्वापा वही दक्षिनपूर्व सेने कमान के वो प्रमुक थे राश्पती लूला रिसिल्वा ने सेना प्रमुक अरुड़ा पर प्रजशन कारियों के खिलाफ कारवाई करने में विफल रहने का आरोप लगाया ब्रादील में हाल ही में पूर राश्पती जैर बोल्सनारों के समर्थ को द्वारा सरकारी भवनों पर धावा बोलने और सावधनिक संपत्ती को नश करने के बाद सेने प्रशासन पर कई आरोप लगाये थे राश्पती लूला डसिल्वा ने कहा कि निश्वित रूप से सेना में ऐसे लोग थे जिन्होंने दंगे होने दिये राश्पती ने कहा कि तखता पलट के प्रयास में शामिल सभी सेनिकों को दंडित किया जाएगा चाहे उनका पद कोई भी हो वेनुदला के पूर्फ ग्रे मंत्री मिग्विल रोडरिगेज टॉरेस लगभग 5 साल बाद ज्विल से रिहा हो गए है मिग्विल रोडरिगेज को वर्ष 2018 में गिरफतार किया गया था मिग्विल रोडरिगेज पर सेनेबलों पर हमला करने की साज़िश में शामिल होने का आरोप था रोडरिगेज टॉरेस की गिरफतारी के विरोध में वो भूखर ताल पर गए थे मानवधिकार संगटनों ने रोडरिगेज को जेल में परतायित करने का विरोध किया था कबर फ्रांसे जहां पेंशन सुधारों की मांग को लेकर विरोध प्रदेशन जा रही है फ्रांसेजी यूनियंस ने सेवा निर्वत्ती की उमर को बढ़ाने की योजना के खिलाफ बड़े पैमाने पर विरोध प्रदेशन किया विरोध प्रदेशन के दौरान कई संगटनों ने सावजनिक हर्टाल का एलान करते हुए सरकारी सेवाओं को बाधित किया प्रजशन के चलते सावजनिक परिवहन सेवा बुरी तरह से प्रभावित हुई है प्रजशन कारियों ने कहा कि सरकार ने रुटार्मेंट की आधिकारी कुमर को 62 से बढ़ा कर 64 करने का प्रस्ताफ पेश किया है जो पूर्ण पेंशन के लिए जरूरी नियुंतम सेवा काल की अवधी को बढ़ा देगा रुक करते हैं खेल की खबरों को बात करते हैं हौकी को लेकर ओडिशा में खेले जा रहे पूरु शौकी विश्व कप में आज बुफनेश्वर में क्रॉसोवर मुकाबले में बारत का सामना न्यूजिलेंड से होगा बारते टीम ने ग्रुब डी में जहां दूसर स्थाना असल किया और स्पेन और वेल्स के खिलाफ शांदा जीत दर्च की है वह न्यूजिलेंड की टीम को अभी तक इस विश्व कप में सिर्फ चिली के खिलाफ ही जीत मिली दोनों टीमों के लिए वैसे ये मुकाबला करो या मरो का है क्योंकि यहां जो भी जीत दर्च करेगा वो क्वार्टर फाइनल में पहुंचेगा स्पेन और वेल्स को हराने के बाद भारती होकी टीम ग्रूब डी में दूसरे नंबर पर है और अब टीम के सामने क्वार्टर फाइनल में जाने की चुनोती है हर्बन प्रीथ की सेना पिलहाल जिस पॉम में है उसे देखते हुए कीवी टीम से पार पाना मुश्किल भरा नहीं दिखता लेकिन ओवर कॉन्फिडेंस की डोस हमेशा घातक होती है और शायद इस बात से भारती रन पाखुरे खुद को बिलकुल भी दूर नहीं रखना चाहेंगे टीम की बात करें तो स्पेन और इंगलेंड के खिलाफ शांदार प्रजेशन करने वाले हार्दिख सिंग चोट की चलते निटलैंड मैच में सामने नहीं होंगे ऐसे में ये बात जरूर टीम इंडिया के लिए एक बड़ा छटका होगी लेकिन इससे हट कर अगर खेल की बात करें तो एक बार फिर से टीम को पेनलिटी कॉर्नर पर जबरदस रूप से महनत करनी होगी क्योंकि अगर पहले दो मुकाबलों को उठा कर देखा जाए तो भारती टीम को कुल 9 पेनलिटी कॉर्नर मिले थे जहां टीम सिर्फ एक को ही गोल में बदल पाए इसके साथ ही फिनिशिंग पर भी टीम को ध्यान देना होगा क्योंकि आसानी से भारती टीम भी गेन को गोल पोस्ट में पहुचाने में सफन नहीं हो रही लेकिन इसके साथ ही अच्छी तस्मीर ये है कि टीम का डिफेंस बेहत सॉलिड दिख रहा है जहां विरोधी टीम को गोल करने के मौके तक ढूनने के लिए तरसना पड़ रहा है भारती टीम के पास आकाश दीप सिंग और अमित रोहिदास और खुदकप्तान हर्मन प्रीत हैं और इनकी तिकडी अपने दिन पर किसी भी विपक्षी टीम पर भारी पड़ने के लिए काफी है उदर न्यूजिलेंड की बात करें तो इस टीम की विश्व रैंकिंग 9 है टीम चार बार विश्व कप में सात्वे स्थान पर रही है न्यूजिलेंड ने विश्व कप में अपना अभ्यान जीत के साथ शुरू किया था और चिली को पहले मैच में 3-1 से हराया था लेकिन इसके बाद इस टीम को न्यूजिलेंड के खिलाफ 4-0 से हर मिली जबकि मलीशिया के खिलाफ 3-2 से शिकस्त का मूँ देखना पड़ा आखरों की बात करें तो न्यूजिलेंड और भारत के बीच अब तक 44 मुकाबले हुए हैं जिसमें 24 में भारत ने जीत दर्ज की है जबकि 15 मुकाबले न्यूजिलेंड ने जीते हैं वहीं 5 मुकाबले टाई रहे हैं तो कुल मिलाकर कह सकते हैं कि एक ऐसी जंग रहेगी जहां दोनों और दबाओ का खेल हावी दिखेगा और इसी बात पर सही कंट्रोल कॉर्ट अफ़ानल में एंट्री का डोर ओपन करेगा और अब खबर सूरत से परूशन के खिलाफ लोगों को जागरू करने के लिए गुज़ात के सूरत में साइकलोथॉन प्रतियोगिता का आयोजन किया गया इस प्रतियोगिता में 5000 से अधिक लोगों ने भाग लिया स्मार्ट सिटी ड्वेलप्मेंट सूरत महानगर पालिका और सूरत श्वेयर पुलीस थ्वारा कारिक्रम का आयोजन किया गया है इसमें 5 किलोमेटर और 20 किलोमेटर तक की श्रेणिया शामिल है और आए अब जान लेते हैं मौसम काल की नियूंतम और अधिक्तम तापमान क्या है आपके राजों में आए नज़र डालते हैं झालते हैं झालते हैं और फिलाल समचारों में इतना ही दीचे जासत नमस्कार